मेरे प्यारे देश्वासियों नमस्कार आज देश के कही हिस्सों में सूर्य उपासना का महा पर्व छठ मनाये जा रहा है छठ पर्व का हिस्सा बनने के लिए लाखों स्रद्धालूं अपने घाउं अपने घर अपने परिवार के बीच पहुंचे हैं मेरी प्रार्थना है कि छठ मैया सब की समरुद्धी सब के कल्याण का आश्चिरवाद दें साथियों सूर्य उपासना की प्रंपरा इस बात का प्रमान है कि हमारी संस्कृती हमारी आस्था का पक्रूती से कितना गहरा जुडाव है इस पूजा के जरिये हमारे जीवन में सूर्य के प्रकास का महत्व समझाया गया है साथ ही ये संदेश भी दिया गया है कि उतार चड़ाव जीवन का अभिन हिस्सा है इसलिए हमें हर परिस्थिती में एक समान भाव रखना चाहिए छट मेया की पूजा में भाती भाती के फलों और ठेकुआ का प्रसाद चड़ाया जाता है इसका वरत भी किसी कठीन साधना से कम नहीं होता छट पूजा की एक और खास बात होती है इसमें पूजा के लिए जिन वस्तों का इस्तिमाल होता है उसे समाज के विभिन लोग मिल कर तयार करते हैं इसमें बांस की बनी टोकरी या सुपली का उप्योग होता है मिट्टी के दियों का अपना महत्व होता है इसके जरिये चने की पैदावार करने वाले किसान और बतासे बनाने वाले छोटे उद्यमियों का समाज में महत्व स्थापित किया गया है इनके सहीयों के बिना छट की पुजा संपनी नहीं हो सकती छट का पर्व हमारे जीवन में स्वच्चता के महत्वपर भी जोड़ देता है इस पर्व के आने पर सामुदाईक स्तर पर सडक, नदी, घाट, पानी के भिविन स्रोत सब की सभाई की जाती है छट का पर्व एक भारत सेष्ट भारत का भी उदार है आज बिहार और पुर्वांचल के लोग देश के जिस भी कोन में है वहाँ धुम धाम से छट का आयोजन हो रहा है दिल्ली, मुंबई समेत, महारश के अलगलग जिनों और गुजरात के कई हिस्सों में छट का बड़े पहमाने पर आयोजन होने लगा है मुझे दियाद है, महले गुजरात में उतनी छट पुजा नहीं होती थी लेकिन समय के साथ, आज करीब करीब पुरे गुजरात में छट पुजा के रंग नजर आने लगे हैं ये देखकर मुझे भी बहुत खुशी होती है आज कर हम देखते हैं, विदेशों से भी छट पुजा की कितनी भव्य तस्विरे आती है यानि भारत की समरिद्विरासत, हमारी आस्था दुनिया के कोने कोने में अपनी पहचान बढ़ा रही है इस महापर्व में शामिल होने वाले हर आस्थावान को मेरी तरफ से बहुत बहुत शुब कामना है